प्रेदितों के कामों का वर्णन, तेरों अध्याय, अन्ताक्या की कलीसिया में कितने भविश ड़क्ता और उपदेशक थे, अर्थात बर्नबास और शमौन जो नीगर कहलाता है, लुकी उस कुरेनी और देश की चौथाई के राजा हिरोदेस का, दूद भाई, मनाहिम और श उन्हें बुलाया है, तब उन्होंने उपवास और प्रातना करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें विदा किया, सुवे पवित्रात्मा के भेजे हुए सिलूकिया को गए, और वहां से जहाच पर चड़कर कुप्रुस को चले, और सलमीस में पहुँचकर परमेशर का वचन यहोदियों की आरात नालायों में सुनाया, और यहनना उनका सेवक था, और उस सारे टापु में होते हुए पाफुस तक पहुँचे, वहां उन्हें बार इशु नाम एक यहोदी टोना और जुटा भष्वश दकता मिला, वह सिर्गियूस पॉलूस सूबे के साथ था, जो सामना करके सूबे को विश्वास करने से रोकना चाहा, तब शाउल ने जिसका नाम पॉलूस भी है, पवित रात्मा से परिपूर्ण हो उसकी ओर टक्टकी लगा करता है, हे सारे कपट और सब चतुराई से भरे हुए शातान की संतान, सकल धर्म के बैरी, क्या तु का हाथ तुछ पर लगा है, और तु कुछ समय तक अंधा रहेगा, और सूर्य को न देखेगा, तब तुरंथ धुंदलाई और अंधेरा उस पर छागिया, और वै इधर उधर टटोलने लगा, ताकि कोई उसका हाथ पकड़ के ले चले, तब सूबे ने जो हुआ था देख कर और प्रभु के उपदेश से चकित होकर विश्वास किया, पौलूस और उसके साथ ही पाफुस से जहाच खोल कर पमफूलिया के पिरगा में आए, और योहनना उने छोड़कर यरुशलेम को लोट गया, और पिरगा से आगे बढ़कर वे पिसिदिया के अंताकिया में प बैट गए, और विवस्था और भर्ष दपताओं की पुस्तक से पढ़ने के बाद, सभा के सरदारों ने उनके पास खहला भेजा, कि हे भाईयो, यदि लोगों के उपदेश के लिए तुम्हारे मन में कोई बात हो, तो कहो, तब पौलूस ने खड़े होकर और हाथ से सैन क करके कहा, हे इसराइलियों और परमेश्वर से डरने वालों सुनो, इन इसराइली लोगों के परमेश्वर ने हमारे बाप दादों को चुन लिया, और जब ये लोग मिसर देश में परदेशी होकर रहते थे, तो उनकी उन्नती की और बलवंत भुजा से निकाल लाया, और कोई चालीस वर्ष तक जंगल में उनकी सहता रहा, और कनान देश में साथ जातियों का नाश करके, उनका देश कोई साहे चार सो वर्ष में इनकी मिरास में कर दिया, इसके बाद उसने सामुयल भशगत्ता तक उन में न्याही ठहराए, उसके बाद उन्होंने एक राजा मा उन पर राजा ठहराया, फिर उसे अलग करके दाओद को उनका राजा बनाया, जिसके विशह में उसने गवाही दी कि मुझे एक मनुष हिश्य का पुत्र दाओद मेरे मन के अनुसार मिल गया है, वही मेरी सारी इच्छा पूरी करेगा, इसी के वंश में से परमेश्वर न यहन्ना ने सब इसरालियों को मन फिराओ के बप्तिस्मा का परचार किया, और जब यहन्ना अपना दौर पूरा करने पर था, तो उसने कहा, तुम मुझे क्या समझते हो, मैं वह नहीं, वरन देखो, मेरे बाद एक आने वाला है, जिसके पाउं की जूती मैं खोलने के नहीं, हे भाईयों, तुम जो इबराहिम की संतान हो, और तुम जो परमेश्वर से डरते हो, तुमारे पास इस उद्धार का वचन भेजा गया है, क्योंकि एरुशलेम के रहने वालों और उनके सरदारों ने ना उसे पहचाना, और ना भषड़ताओं की बाते समझी, जो ह पिलातू से बिंती की, कि वह मार डाला जाए, और जब उन्होंने उसके विश्य में लिखी हुई सब बातें पूरी की, तो उसे क्रूस पर से उतार कर कबर में रखा, परंतु परमेश्वर ने उसे मरे हुँ में सिजलाया, और वह उन्हें जो उसके साथ गलील से यरुशल आये थे, बहुत दिनों तक दिखाई देता रहा, लोगों के सामने अब वही उसके गवहा हैं, और हम तुम्हें उस प्रतिग्या के विश्य में जो बाप दादों से की गई थी, यह सुसमचार सुनाते हैं, कि परमेश्वर ने ईश्य को जिला कर वही प्रतिग्या हमरी संत के लिए पूरी की, जैसा दूसरे भजन में भी लिखा है, कि तू मेरा पुत्र है, आज मैं ही ने तुझे जनमाया है, और उसके इस रीती से मरे हुँ में से जिलाने के विश्य में भी, कि वह कभी न सड़े, उसने यों कहा है, कि मैं दाउत पर की पवित्र और अचल क्रप तुम पर करूंगा, इसलिए उसने एक और भजन में भी कहा है, कि तू अपने पवित्र जन को सड़ने न देगा, क्योंकि दाउत तो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अपने समय में सेवा करके सो गया, और अपने बाप दादों में जा मिला, और सड़ भी गया, परंत और जिन बातों से तुम मुसा की विवस्था के द्वारा निर्दोश नहीं ठहर सकते थे, उन्हीं सबसे हर एक विश्वास करने वाला उसके द्वारा निर्दोश ठहरता है, इसलिए चौकस रहो, ऐसा नहो कि जो भषड़क्ताओं की पुस्तक में आया है, तुम पर भी आ तुम से उसकी चर्चा करे, तो तुम कभी प्रतीती न करोगे। उनके बाहर निकलते समय लोग उससे बिंती करने लगे, कि अगले सब्द के दिन हमें ये बातें फिर सुनाई जाएं, और जब सभा उठ गई, तो यहूदियों और यहूदी मतने आई हुए भक्तों में से तेरे पॉलूस और बर्नबास के पीछे हो लिए, और उन्होंने उनसे बातने करके समझाया, कि परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहो। परन्तु जब कि तुम उसे दूर करते हो और अपने को अनन्त जीवन की योगे नहीं ठहराते, तो देखो हम अन्यजातियों की ओर फिरते हैं, क्योंकि प्रभु ने हमें यह आग्या दी है, कि मैंने तुझे अन्यजातियों के लिए जोती ठहराया है, ताकि तु प्रत्व की छोड तक उधार का द्वार हो, यह सुनकर अन्यजाति आनन्दित हुए और परमेशर के वचन की बढ़ाई करने लगे, और जितने अनन्त जीवन के लिए ठहराये गए थे, उन्होंने विश्वास किया, तब रभु का वचन उस सारे देश में फैले लगा, परन्तु यह के सामने अपने पाउं की धूल ज़ाड कर इकनियुम को गए और चेले आनन्द से और पवित्रात्म से परिपूर्ण होते रहे।